नगर पालिका चुनाव में जिस तरह भाजपा में नगर भाजपा अध्यक्ष की माता श्री को चेयरमैनी हेतु भाजपा टिकट दिया, सभी भाजपाई गदगद थे।कुछ अंदर से रुष्ट भी थे। कुछ जानते थे कि भाजपाई लहर से जो टकराएगा बर्बाद हो जाएगा। कुछ को ताज्जुब था कि वह पार्टी जो कांग्रेस पार्टी पर परिवारवादी होने का इल्जाम लगाती है, उसी ने बिना किसी शर्म परिवारवादी निर्णय लिया। शहर से विधानसभा सदस्य व सांसद गली गली पैदल मार्च पर वोट मांगने तो निकले, लेकिन वे भूल गए कि मात्र एक वर्ष पहले बुलडोजर ने रेलवे रोड, फतेहगढ़ आदि अनेकों जगह पर जिस प्रकार विनाश करवाया, लोगों को हमेशा हमेशा के लिए उजाड़ दिया, कोई भी नेता सामने झांकने नहीं आया। इन मदमस्त नेताओं को शायद कोई अंदाज ही नहीं था कि लोग मौके की तलाश में होंगे। प्रजातंत्र में जनता को मूर्ख समझ लेना कितना घातक होता है, समझ में आ गया होगा। ये तो एक नमूना है, कर्नाटक में परिणाम सामने आ चुका है। आगे आने दीजिए सन 24 के चुनाव, इससे ज्यादा भयानक परिणाम आएंगे। असली विकास का खेल तो अब शुरू होगा, जब शहर के गली कूचों में इन भक्तगणों के घरों पर बुलडोजर चलेगा। शायद ही कोई होगा जिसने अतिक्रमण न किया हो। सन 31 तक चलने वाले मास्टर प्लान में शहर में जो विनाश लीला होगी उसकी कल्पना करने का वक्त आ गया है। आज बेचारों पर हंसने वाले भक्त कल रो रहे होंगे। 20% धनी शहर पर राज करेंगे, 30% अधेड़ भगवान को प्यारे हो जाएंगे, शेष सड़कों पर घूम भीख मांगेंगे। अगले दशक में स्कूल कॉलेज आधे खाली हो जाएंगे। ये या तो स्टोर रूम या धर्मशालाओं में परिवर्तित हो जाएंगे। शायद यहाँ कहीं बातें आपको नकारात्मक लगेंगी, लेकिन इस भक्त काल में देश में जो ट्रेंड चल रहा है उसे महसूस कर सबक लिया जा सकता है, अन्यथा विनाश देखने की तैयारी कर लेनी चाहिए।